हेलो एवरीवन, आज मैं WURTZ REACTION डिस्कस करूंगा। ये एक Name Reaction है। Name Reaction जो है BOARD EXAM के हिसाब से, NEET के हिसाब से और JEE के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो विदाउट फर्दर अड्यू हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि स्क्रीन पे दिख ही रहा होगा मैक्सिमम लोगों को, WURTZ REACTION किस लिए यूज़ होती है? For the formation of alkane, और वो भी mainly even number of carbon. इससे ऑड नंबर ऑफ कार्बन के प्रोडक्ट भी बनते हैं, बट वो उनमें क्या प्रॉब्लम होती होगी वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे हमारे पास ये जनरल इक्वेशन दिख रही है, ये हमारी जनरल इसका सिंटैक्स है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि जब भी हम एक एल्काइल हैलाइड, एल्काइल हैलाइड का मतलब क्या है कि अगर हम किसी एल्काइल ग्रुप के साथ हैलोजन लगा देंगे तो उसे एल्काइल हैलाइड बोलेंगे। फॉर एग्जांपल ये मेरा सी एच थ्री एक एल्काइल ग्रुप है और इसके साथ मैंने सी एल लगा दिया, ठीक है। और फिर इसकी मैं रिएक्शन अगर सोडियम के साथ कराता हूँ in the presence of dry ether, तो हमारे पास क्या बनेगा, इसके दो मॉलिक्यूल लेते हैं हम, और ड्राई ईथर लेने का मतलब इसलिए कि इसके साथ मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। मॉइस्चर होगा तो वो हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करके ओ एच ग्रुप बना लेगा, जो कि हमें नहीं चाहिए। तो हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा कि यहाँ पे ये C H three and C H three बन जाता है, और फाइनली यहाँ पे जो ये सोडियम है वो रिएक्ट कर लेता है इसके साथ, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास two molecule of sodium chloride मिलेंगे, ठीक है। तो ये हमारी जनरल इक्वेशन है। अब इस रिएक्शन की मोस्ट इंपॉर्टेंट बात क्या है कि यहाँ पे जो है मीथेन जो है फॉर्म नहीं हो सकता, ठीक है। मीथेन होता है एक कार्बन, अब यहाँ ऑलरेडी दो कार्बन लेके चल रहे हैं तो मीथेन पॉसिबल है ही नहीं। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पे no formation of, no formation of methane, okay, ये बनता ही नहीं है, याद रखने वाली चीज़। दूसरी चीज़ क्या है कि minimum at least two carbon must be present, at least two carbons must be present. दो कार्बन का होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे दो कार्बन नहीं होंगे तो हमारे पास एल्केन बनेगा ही नहीं, क्योंकि मीथेन पॉसिबल नहीं है, ठीक है। थर्ड पॉइंट हमारे पास क्या है कि यहाँ पे जो थर्ड डिग्री हैलाइड होगा उसकी रिएक्शन फेल हो जाती है, ठीक है। उसके पीछे रीज़न क्या है वो भी मैं बताने वाला हूँ अभी, ठीक है। थर्ड डिग्री होने के लिए क्या है, थर्ड डिग्री की, अ, हैलाइड तुम्हें कैसे देखने को मिलेगा, कार्बन के साथ जो हैलोजन होगा वो यहाँ पे तीन कार्बन होंगे, ठीक है। एक कार्बन ये रहा, दूसरा कार्बन ये रहा, तीसरा, तो ये थ्री डिग्री कार्बन है। अब इसमें क्या है कि इंडक्टिव इफेक्ट लगेगा, ये ब्रेक हो जाएगा, तो यहाँ पे कार्बन कैटायन बनने वाला है, और कार्बन कैटायन जब भी बनता है तो वहाँ पे एलिमिनेशन रिएक्शन होती है, ठीक है। तो इसलिए ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। और इसकी रिएक्टिविटी भी तुम्हें पता होगी कार्बन हैलाइड की कि थर्ड डिग्री सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होता है, सेकंड डिग्री उसके बाद, और फर्स्ट डिग्री सबसे कम, ठीक है। तो कार्बन हैलाइड क्यों नहीं बनाता, तो एक, अ, रीजनिंग वाले क्वेश्चन में ये भी तुम्हारा हो जाएगा कि थ्री डिग्री कार्बन हैलाइड में WURTZ REACTION क्यों नहीं होती है, ठीक है। और इसमें जो प्रोडक्ट बन जाता है एल्कीन, और हमें बनाना है क्या, एल्केन, तो ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो अभी ये जो रिएक्शन थी इसमें मैंने तुम्हें बताया कि सिंपली क्या है, दो एल्काइल हैलाइड जब भी सोडियम से रिएक्ट करेंगे ड्राई ईथर की प्रेजेंस में तो हमेशा एल्केन बनाएंगे, और most probably even number of carbon बनने चाहिए। इस पर डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आ रखा है NEET में, आकाश की टेस्ट सीरीज में।
और वो पहले भी आ चुका है NEET में प्रीवियस ईयर्स में, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। अभी अगर मान लिया यहाँ पे मैंने ये बोला है कि ये आइडेंटिकल ग्रुप होने चाहिए, मान लिया अगर डिफरेंट ग्रुप होंगे तो क्या होने वाला है, तो डिफरेंट ग्रुप होकर बना देख लेते हैं, और बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है ये, ठीक है। तो सपोज मेरे पास C H three C L है और यहाँ पे ये मेरे पास क्या है, मिथाइल क्लोराइड है, ठीक है। और उसके बाद मेरे पास C two H five C L है, ये इथाइल क्लोराइड है। यहाँ पे हमने सोडियम ले लिया, यहाँ पे ड्राई ईथर हो गया। तो यहाँ पे कौन कौन से प्रोडक्ट पॉसिबल है, सबसे पहली बात देखने से पता है कि ये दोनों बनने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला प्रोडक्ट बनेगा C H three C H three, ये भी पॉसिबल है। उसके बाद C H three C two H five, उसके बाद सी टू एच फाइव और सी टू एच फाइव, ठीक है। और बाकी तो यहाँ पे एन ए सी एल बनना ही है, तो इसको मुझे लिखने की शायद ज़रूरत है नहीं, ठीक है। अब ये तीनों प्रोडक्ट बनने वाले हैं, वन टू थ्री फोर। अब इसके साथ प्रॉब्लम क्या है, बन गए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इनको सेपरेट करने में इतना एक्सपेंसिव होने वाला है ना, उसको सेपरेट करना बिल्कुल इम्पॉसिबल होता है। तो जितने भी लोग ये रिएक्शन करते हैं, हमारी अप्रोच ये रहती है कि हम किसी भी रिएक्शन को एकदम चीपेस्ट वे में करें और उसका आउटपुट हमें मैक्सिमम मिले। तो अगर इनको सेपरेट करने में ही मुझे बनाना था ईथेन और मुझे सेपरेट करने में हज़ारों रुपए लग गए मेरे, तो इसका मतलब कोई फ़ायदा नहीं हो ना इस रिएक्शन का, ये तो बेवकूफ़ी हो गई। बेवकूफ़ी हमें करनी नहीं है अगर रैंक निकालनी है या फिर BOARD में अच्छे मार्क्स लेके आने हैं, ठीक है। तो इसीलिए ध्यान रखना है कि जब भी अगर कोई डिफरेंट सेट ऑफ कार्बन हमने यहाँ पे लिए हुए हैं तो वहाँ पे मल्टीपल प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स बनने वाले हैं और वो प्रोडक्ट को उनको सेपरेट करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। इसीलिए जो मेन WURTZ REACTION है वो हमारी सिर्फ यही है कि सिंपली हम आइडेंटिकल कार्बन लेंगे, उसको सोडियम से रिएक्शन कराएँगे और अल्टीमेटली मेरे पास एल्केन बनेगा। और हमेशा वो क्या बनना बनेगा, इवन नंबर ऑफ कार्बन ही बनेगा, ऑड नंबर नहीं बनेगा, ठीक है। अगर ऑड नंबर वाला बन गया तो फिर प्रॉब्लम है, तो उससे हमारे पास मल्टीपल ऑब्जेक्ट मिलने वाले हैं, ठीक है। तो उसी हिसाब से अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे मेरे पास एक क्वेश्चन है, which of the following alkane can not be made in good yield by WURTZ reaction, ठीक है। तो यहाँ पे ये हेक्सेन क्या है, छः कार्बन है, ये बनेगा। ब्यूटेन क्या है, चार कार्बन है, ये बनेगा। ब्यूटेन क्या है, चार कार्बन है, ये बनेगा। लेकिन ये क्या है, हेप्टेन, सात carbon, which is odd number, तो ये नहीं बनने वाला है। डायरेक्ट तीस सेकंड में, दो सेकंड में इसका आंसर तुम दे सकते हो, फोर मार्क्स पक्के, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन एनसीईआरटी से लिया हुआ है, ठीक है, और ये भी आ चुका है। यहाँ पे देखो क्या है, in WURTZ reaction if we take C H three C L methyl chloride and ethyl chloride then the product will be, तो मैंने जस्ट इससे पहले जो क्वेश्चन उसमें क्या है, प्रोपेन भी बनेगा, इथेन भी बनेगा, ब्यूटेन भी बनेगा, तीन प्रोडक्ट बनेंगे, लेकिन इनको सेपरेट करना बहुत मुश्किल होगा। ऐसा नहीं है कि WURTZ REACTION में आ, हम डिफरेंट टाइप के अल्काइल अल्काइल हैलाइड से रिएक्शन नहीं करा सकते, करा सकते हैं, लेकिन उस रिएक्शन का कोई फ़ायदा नहीं है, वो यूजलेस है। तो इसीलिए हमारा मेन पर्पज़ होता है सिंपली कि WURTZ REACTION में हम इवन कार्बन के प्रोडक्ट बनाए, ठीक है। तो I hope ये समझ में आया होगा। इसका अगर मैकेनिज्म किसी को समझना है तो वो फ्री रेडिकल रिएक्शन होने वाली है, तो give me, write me in comment section, I will explain that too, and good luck.